Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम अपने प्यारे से laddu gopal जी के लिए एक बहुत ही सुंदर सा सिंहासन बनाएंगे। ये सिंहासन बनाने में बहुत ही इजी है और इसे हम काफी न्यू स्टाइल से डिजाइन करने वाले हैं। इसका जो बेस है वो भी बहुत ही न्यू डिजाइन में हम बनाएंगे। So guys watch this video till end. And हाँ गाइज, हमारे दो और यूट्यूब चैनल्स हैं, Topz Trending and easy day to day life, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, उन्हें भी जरूर से जरूर चेकआउट करें। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो के साथ। यहाँ पे हम सिंहासन का बेस बनाने के लिए चार कार्डबोर्ड के सर्कल्स कट कर चुके हैं, जिनका diameter यहाँ पे मैंने सेवन सेंटीमीटर लिया है। और सिंहासन के बैक साइड का पार्ट बनाने के लिए मैंने कार्डबोर्ड का एक इस तरीके का पीस और कट कर लिया है। ये सिंहासन मैं यहाँ पे कम्प्लीटली ब्लू कलर में बनाने वाली हूँ, that's why मैंने ब्लू कलर का साटन फैब्रिक पिक किया है। आप कलर्स वगैरह अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब देखिए गाइज, मैंने एक कार्डबोर्ड का सर्कल और कट किया था, बाकी चार जो हमने शुरू में आपको दिखाए उसके अलावा ये हमने एक और कट किया है, जिसका diameter भी मैंने बाकियों की तरह ही सेवन सेंटीमीटर ही रखा है। इसके ऊपर हमने देखिए यहाँ पे इसकिया एक मोटा सा स्पंज। ये स्पंज मैंने इसलिए लगाया ताकि kanhaji को बैठने में ये एकदम आरामदायक रहे, कंफर्टेबल रहे। अगर आपके पास ऐसा मोटा स्पंज नहीं है तो आप पतले फोम की पांच छह लेयर्स इसके ऊपर लगा सकते हैं। अब यहाँ पे गाइस हम एक के ऊपर एक इन चारों सर्कल्स को जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए थे, इन्हें एक के ऊपर एक प्लेस करेंगे और मैं इन्हें आपस में पेस्ट कर दूंगी यहाँ पे ग्लू गन की मदद से। एंड यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने इनको आपस में पेस्ट कर लिया है। ये काफी ज्यादा मोटा हमारा एक बेस रेडी हुआ है। अब जो ये वाला है जिसपे हमने, अ, स्पंज लगाया था, उसे कवर करने के लिए मैंने ब्लू साटन फैब्रिक का एक बड़ा सा राउंड कट किया है। ये देखिए, इसे मैं एकदम बीचों बीच यहाँ पे आपको रख के दिखा रही हूँ कि साइड से फैब्रिक हमने कितना एक्स्ट्रा रखा है। अब यहाँ पे हम छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे। इस तरीके से आपको भी जो भी फैब्रिक आप ले रहे हैं उस पे कट्स लगाने हैं। आप यहाँ पे सिंहासन में फैब्रिक वगैरह अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी आप लेना चाहते हैं। और आप इसको येलो कलर में भी बना सकते हैं। अभी जैसे बसंत पंचमी आ रही है तो उसके लिए भी आप इसको तैयार कर सकते हैं। रेड एंड व्हाइट के कॉम्बिनेशन में बनाएंगे तो ये वैलेंटाइन डे के लिए तैयार हो जाएगा, या किसी भी फेस्टिवल के लिए आप इसको बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए, अब इस तरीके से हम इसे कम्प्लीटली कवर करेंगे। साटन के जो ये हमने पट्टियां कट की हैं इनको बैक साइड पे स्टिक करते रहेंगे। ये कॉर्नर से अच्छी फिनिशिंग में कवर हो जाएगा।
एंड यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमने बहुत ही अच्छी सी फिनिशिंग के साथ इसको कवर कर लिया है, जैसे आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ये कार्डबोर्ड्स को आपस में जोड़ के इस तरीके से तैयार किया था, इसके ऊपर एकदम अच्छे से आपको ग्लू अप्लाई करना है, क्योंकि ये kanhaji के सिंहासन का बेस है जो काफी ज्यादा मजबूत होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप फेविकॉल, फेविबॉन्ड किसी ऐसे ग्लू का यूज कर रहे हैं तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ वर्क करें, इसे ड्राई होने के लिए अच्छा खासा टाइम दें। और ये कुछ इस तरीके का लग रहा है गाइस। एंड यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने बुकरम की मदद से एक इस तरीके की पट्टी कट की है, जिसे आप देख सकते हैं। ये हमने चौड़ी और एक इस तरीके की लंबी सी पट्टी कट की है। इसकी चौड़ाई मैंने कैसे रखी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे इसकी चौड़ाई आपको अपने सिंहासन के बेस के हिसाब से लेनी है। ये देखिए, ये नीचे वाला पार्ट तो पूरा कवर होना चाहिए, उसके अलावा ये जो स्पंज वाला हमारा हिस्सा है ये आधा कवर होगा तो आपका काम बन जाएगा अच्छे से, आधा कवर होना चाहिए ये। ये देखिए, इस हिसाब से मैंने पट्टी कट की थी। और अब यहाँ पे इसे कवर करने के लिए मैंने ब्लू कलर का साटन फैब्रिक ले लिया है, जिसे मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा है ताकि पट्टी हम एकदम फिनिशिंग के साथ कवर कर सकें। अब देखिए, मैं यहाँ पे ग्लूगन अप्लाई करूंगी और उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको अंदर की तरफ हम ऐसे करके फोल्ड कर देंगे, जिसके इसके किनारों पे फिनिशिंग आ जाएगी। और जैसे गाइस साटन के कपड़े से रेशे भी निकलते हैं तो वो भी नहीं निकलेंगे। ये देखिए, इस तरीके से करते हुए मैं इसे अच्छे से कवर कर लूंगी और उसके बाद इसे हम कहाँ अप्लाई करेंगे वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, ऐसे करना है। ये हमारी पट्टी तो पूरी कवर होके अच्छे से तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ हमने इसे रेडी किया है। अभी जो कार्डबोर्ड वाला पार्ट दिख रहा है और ये स्पंज वाला हिस्सा है, इसकी आधी दूर तक आपको इस तरीके से इस पट्टी को पेस्ट कर देना है। अब ये जो गाइज मैंने आपको स्टार्टिंग में kanhaji के सिंहासन के बैक वाला कार्डबोर्ड का कट हुआ हुआ पीस दिखाया था वो लिया। इसके ऊपर फोम के मैंने दो लेयर लगाए हैं। सेम ऐसे ही मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि आप बेस के लिए भी अगर आपके पास मोटा स्पंज नहीं है तो आप उस पर भी पाँच से छह लेयर लगा सकते हो फोम की। इसे मैंने ब्लू साटन फैब्रिक से कवर कर लिया है और अब हम इसे बेस के साथ ऐसे करके ज्वाइन कर देंगे। फाइनली गाइज यहाँ देखिए हमने हमारा सिंहासन का बेस रेडी कर लिया। अब मैंने पिक की है ये बहुत ही ब्यूटीफुल सी ग्रीन एंड गोल्डन कलर में लेस। ये देखिए बहुत ही ज्यादा सुंदर है। ये मैं सबसे पहले तो इस पोर्शन पे अप्लाई करूंगी सिंहासन पे। यहाँ पे हमने देखिए ग्लूगन की मदद से इसको लगा लिया। अब ये जो हमारा बैक साइड का सपोर्ट है सिंहासन का, वहां पे भी मैं इसको कुछ इस तरीके से लेते हुए स्टिक कर दूंगी। यहाँ पे देखिए हम कॉर्नर पे इसको फोल्ड करते हुए लगाएंगे ताकि अच्छी खासी फिनिशिंग आ जाए इसमें।
आप यहाँ पे किसी चौड़ी लेस का यूज़ करें, वो ज़्यादा सुंदर दिखाई देगी। और अगर आपके पास अभी चौड़ी लेस अवेलेबल नहीं है तो किसी पतली लेस को बकरम की लंबी पट्टी के ऊपर दो तीन बार जोड़ लीजिए, वो भी आपकी एक अच्छी खासी लेस तैयार हो जाएगी। ये हमने दो छोटे छोटे पिलो बनाए हैं, जो मैंने आपको पहले के कई वीडियोस में बनाना सिखाया हुआ है। एंड फाइनली गाइज हमारे प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा सिंहासन बनके तैयार है। I hope आज का वीडियो देख के आप लोगों को मजा आया होगा, आपको ये आइडिया बहुत ही पसंद आया होगा। मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएं कि ये आपको कैसा लगा। और हाँ गाइज, हमारे बाकी दोनों चैनल्स के लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में होंगे, उन्हें भी ज़रूर चेकआउट करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe radhe.